वर्ष 2022 में नाकपंचमी कब है एवं नाकपंचमी की तारिक और सुमुहुर्थ इसके बारे में हम आज की वीडियो में चर्चा करने वाले हैं साथ ही हम चर्चा करेंगे नाकपंचमी की कुछ मान्यताएं और कुछ कथाओं के बारे में और अंत में हम चर्चा करेंगे नाक पंचमी के पूजा विधी के बारे में तो अभी तक भी अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी ओन कर दिजिए जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले होटे और आप वीडियो को लाइक और सेर भी जरूर करें तो चलिए शुरुवात करते हैं और जानते हैं नाक पंचमी की कुछ मान्यताओं के बारे में नाक पंचमी के दिन सर्फूं को दूद से स्तान कराना और उनका पूजन करना साथ ही साप को दूद पिलाना यह जो भी व्यक्ति करता है उस व्यक्ति को अक्षय पुन्य की प्राप्ति होती है हिंदू पुराणों के अनुसार भगवान ब्रह्मा के पुत्र रिशी कश्यप की चार पत्निया थी मान्यता यह है कि उनकी पहली पत्नी से देवता दूसरी पत्नी से गरूर और चौथी पत्नी से देत्ति उत्पन्न हुए थे परन्तु उनकी तीसरी पत्नी का नाम कद्रु था जिसका तालुक नागवंसे से था उन्होंने नागु को उत्पन्न किया था पौराणी कथानुसार जन्मजे जो अर्जुन के पौत्र थे और परिक्षित के पुत्र थे उन्होंने सर्पू से बदला लेने और नागवंसे के बिनास है तू एक नाग यग्जी किया क्योंकि उनके पिता राजा परिक्षित की मृत्यू तक्षक नाग के काटने से हुई थी नागूं की रक्षा के लिए इस यग्जी को रिशी जरतकारू के पुत्र आस्तिक मुनी ने रोका था जिस दिन इस यग्जी को रोका गया उस स्रावन मास के शुकल पक्ष की पंचमी थी और तक्षक नाग और उसका सेस वचा हुआ बंच इस विनास से बज़ गया मानिता यह है कि यहीं से नाग पंचमी पर्व मनानी की परंपरा रही है वर्ष 2022 में नाग पंचमी 2 अगस्त 2022 को मंगलवार के दिन है नाग पंचमी पूजा का जो सुमोहुर्त रहेगा वह सुबह 5 बच कर 42 मिनट से सुबह 8 बच कर 24 मिनट तक रहेगा इस दो घंटा 41 मिनट की आवदी में आप नाग पंचमी की पूजा कर सकते हैं जो तिस सास्त्र में पंचमी तीथी का खौमी नाग को माना गया है इसलिए इस दिन नागू की पूजा प्रधान रूप से की जाती है जिस ब्यक्ति के भी कुंडली में काल सर्फ दोष है उस ब्यक्ति को इस दिन काल सर्फ दोष की पूजा जरूर करनी चाहिए अगर ब्यक्ति किसी कारण वास यह अनुस्ठान नहीं कर सकता तो नाग पंचमी के दिन उसे कुछ ऐसे कारी करने चाहिए जिससे ब्यक्ति को काल सर्फ दोस से मुक्ति मिल जाती है अगर आपको यह कारिय जानने हैं तो इस वीडियो के उपर आई बटन पर यह लिंक दे दूँगा साथ ही वीडियो के अंत में भी मैं इंडी स्कीन पर इस वीडियो को लगा दूँगा आप उस बीडियो को देखकर नाग पंचमी के दिन ऐसे कौन से कारिये हैं जिससे काल शर्पदोस्ट का निवारण हो सकता है, इस बीडियो को देख सकते हैं, क्योंकि वहा बीडियो में कुछ समय पहले बना चुका हूँ, तो आप उसे देख सकते हैं और उससे वहा उपाई जान सकते हैं। अब हम बात करते हैं नागपंचमी पर्व की पूजा विदी के बारे में। नागपंचमी का जो भी ब्रत करता है तो उसे यहां जानना जरूरी है। कि नागपंचमी के ब्रत के आठ नाग देव माने गए हैं। इस दिन में अनंत, वासुकी, पद्म, महापद्म, तक्षक, कुलीर, करकट और संखनामक अश्ट नागों की पूजा की जाती है जो भी नाग पंचमी का ब्रत रखता है उसे चतुर्थी के दिन एक ही बार भोजन करना चाहिए तथा पंचमी के दिन उपवाज करकर साम के समय भोजन करना चाहिए पूजा करने के लिए नाग की कोई फोटो यानि नाग का चित्र या मिट्टी की सर्पमूर्ति को लकडी की चोकी के उपर स्थान दिया जाता है उसके पश्चात हल्दी, रोली या लाल सिंदूर, चावल और फूल चड़ा कर नाग देवता की फूजा की जाती है उसके बाद कच्चा दूद, घी, चीनी मिला कर लकडी के पट्टे पर बैठे सर्फ देवता को इसे अर्पित किया जाता है पूजन करने के बाद नाग देवता की आर्थी की जाती है इस दिन किसी सफेरे को कुछ दक्षणा देकर यह दूद आप सर्फ को पिला सकते हैं अंत में नाग पंचमी की कथा इस दिन जरूर सुननी चाहिए तो इस तरह से आप नाग पंचमी पर्व की पूजा कर सकते और अगर आपकी कुंडली में काल शर्प दोस है तो मैं आपको पुनह से बता दूँ मैं वीडियो के अंत में इंडी स्कीन पर भी उस वीडियो को लगा दूँगा और उपर आइकार्ट पर भी इस वीडियो का लिंक दे दूँगा आप काल सर्प दोस निवारण हेतु आपको आसान कौन से कारी करने है इसके बारे में आप जानकारी ले सकते तो उमीद करता हूँ कि यहाँ जानकारी आपको पसंद आई होगी और कमेंट बॉक्स में आप अपनी राई भी जरूर लेकिए धन्यवार